तो हमारे पास सबसे पहले है 1450 people were at the beach on Saturday, यानी हमारे पास कितने लोग हैं बीच पे, 1450। और स्टूडेंट्स मैंने आपको ये बात बताई हुई है कि हमेशा जब आप प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो जब आप स्टेटमेंट लिखते हैं तो वैल्यू हमेशा आपने इक्वल के बाद लिखनी होती है, ठीक है, इक्वल से पहले आप वैल्यू नहीं लिखेंगे। हमारे पास वो कह रहे हैं people were at the beach on Saturday, तो हम लिख लेते हैं people at the beach on Saturday. Saturday कितने लोग थे बीच पे सैटरडे को, 1450, ठीक है। कितनी अमाउंट उन्होंने बताई हुई थी, 1450, तो हमने यहाँ पे लिख दिया 1450। अब नेक्स्ट वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं when it rained, जब बारिश हुई, 1091 पीपल लेफ्ट, तो उनमें से 1091 पीपल चले गए, ठीक है, कहाँ से, बीच से चले गए। तो हम लिखेंगे पीपल लेफ्ट द बीच, कितने लोगों ने बीच लेफ्ट कर दी, यानी कितने लोग बीच से चले गए, ठीक है, कितने लोग बीच से गए थे, 1091, तो हम यहाँ पे लिख देंगे 1091। अब स्टूडेंट्स वो कह रहे हैं लास्ट में वो कह रहे हैं how many people remain there, कि कितने लोग अब बकाया पीछे रह गए, ठीक है, कितने लोग पीछे बाकी रह गए। तो हम लिखेंगे रिमेनिंग पीपल एट बीच, के बीच पे बाकी कितने पीपल रह गए। हम इसके लिए क्या करेंगे, रिमेनिंग क्या है, क्लू वर्ड है फॉर सब्ट्रैक्शन, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे। हम 1450 में से 1091 को माइनस करेंगे। जी स्टूडेंट अब हम सब्ट्रैक्शन करेंगे, 1450 में से हम 1091 को माइनस करेंगे, तो हम स्टार्ट करेंगे सब्ट्रैक्शन फ्रॉम वंस कॉलम, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, zero ones minus one ones. अब ज़ीरो में से हमें वन को माइनस करना है, तो ज़ीरो में से वन माइनस हम नहीं कर सकते, तो हम क्या करेंगे कि हम टेंस के कॉलम से हम यहाँ से क्या करेंगे, यानी फाइव टेंस से हम बोरो ले लेंगे, तो फाइव टेंस क्या बन जाएगा, फोर टेंस बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो बोरो लेंगे तो वो यहाँ पे आके क्या बन जाएगी, वन के कॉलम में आके क्या बन जाएगी, टेन वंस बन जाएगी। अब टेन वंस में से जब मैं वन को माइनस करूँगी तो क्या आ जाएगा, नाइन वंस बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद टेंस के कॉलम में क्या है, four tens minus nine tens. अब फोर टेंस में से भी हम नाइन टेंस माइनस नहीं कर सकते क्योंकि फोर में से नाइन को माइनस करना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम उसका जो नेक्स्ट कॉलम है यानी हंड्रेड्स कॉलम, ठीक है, उसका जो नेक्स्ट नेबर है यानी हंड्रेड्स बनता है ना उसका नेबर, तो वहाँ से हम क्या कर लेंगे, बोरो ले लेंगे। यानी फोर हंड्रेड में से अगर हम बोरो लेते हैं तो फोर हंड्रेड क्या बन जाएगा, थ्री हंड्रेड, और यहाँ पे क्या आके बन जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन टेंस, ठीक है। अब फोर्टीन टेंस में से जब हम नाइन टेंस को माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, फाइव टेंस आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद हंड्रेड कॉलम में आप देखें तो थ्री हंड्रेड में से अगर आप जीरो हंड्रेड को माइनस करते हैं तो आपके पास क्या आ जाएगा, थ्री हंड्रेड ही आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि जीरो मीन्स नथिंग, ठीक है। जीरो का मतलब होता है कुछ भी नहीं, जब आप थ्री हंड्रेड में से कुछ भी माइनस नहीं करेंगे तो आपके पास थ्री ही आ जाएगा, ठीक है, थ्री हंड्रेड ही आ जाएगा। इसके बाद थाउजेंड से कॉलम में क्या है, one thousand minus one thousand, one thousand में से जब आप वन थाउजेंड माइनस कर देंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, जीरो। तो जीरो आप स्टार्ट में लिखें या ना लिखें इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, इसलिए मैं यहाँ पे जीरो नहीं लिख रही। तो अब हम लिख सकते हैं रिमेनिंग पीपल एट बीच के बीच पे कितने लोग रह गए थे, थ्री फिफ्टी नाइन, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे remaining people at beach three fifty nine, ठीक है।
जी स्टूडेंट्स, पेज नंबर 59 पे आपकी बुक पे जो क्वेश्चंस हैं वो आज के टॉपिक से रिलेटेड हैं, ठीक है, यानी प्रॉब्लम्स ऑफ सब्ट्रैक्शंस हैं। तो आप लोगों ने इसको रफ रजिस्टर पे प्रैक्टिस करना है। सबसे पहले मैं क्वेश्चन आपको समझा देती हूँ क्या है। सबसे पहले आप देख लें क्वेश्चन नंबर वन क्या है। In a school of 1257 students, एक स्कूल के अंदर 1257 स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जिनमें से 629 have pets, 629 students के पास क्या है, पेट्स हैं, यानी पालतू जानवर हैं। अब आपने बताना है how many students do not have any pet, आपने बताना है कि कितने स्टूडेंट्स हैं जिनके पास पेट्स नहीं है, ठीक है। यानी अगर टोटल स्टूडेंट्स 1257 हैं तो उनमें से 629 के पास क्या है, पेट्स हैं। अब आपको क्या बताना है कि पीछे कितने बच्चे ऐसे हैं जिनके पास पेट्स नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे जो how many है ये आपको हिंट दे रहा है, ठीक है, ये क्लू वर्ड है जिससे आपको अंदाज़ा हो रहा है कि यहाँ पे आपको क्या करनी है, एक्शन करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, अ मिल्क वैन कैरिड, एक मिल्क वैन, एक दूध की जो वैन है, ठीक है, कैरिड वो लेके जा रही है thirty four hundred bottles of milk, दूध की थर्टी फोर हंड्रेड बोटल्स को लेके जा रहा है, ठीक है। The milk man delivered one nine six seven bottles, ठीक है, और जो मिल्क मैन है उसने कितनी बोतल, बोतलें पहुंचाई हैं, one thousand nine hundred and sixty seven उसने बोतलें पहुंचा दी हैं। अब आपने क्या बताना है, how many bottles were left, तो कितनी बोटल्स उसके पास बकाया रह गई हैं जो कि उसने अभी तक नहीं पहुंचाई, ठीक है। यानी टोटल बोटल्स उसके पास कितनी थी, थर्टी फोर हंड्रेड थी, उसमें से उसने one thousand nine hundred and sixty seven bottles पहुंचा दी हैं। अब आपने बताना है कितनी बोटल्स हैं कि जो उसने अभी तक नहीं पहुंचाई, ठीक है। अब लेफ्ट क्या है, क्लू वर्ड है, तो यहाँ से आपको अंदाज़ा हो रहा है कि आपको सब्ट्रैक्शन करनी है। उसके बाद जो question number three and question number four है वो मैंने आपको आज के लेक्चर में समझा दिए हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लें, वो है Rameez made one zero three eight runs, Rameez ने वन थाउजेंड थर्टी एट रन्स बनाए हैं and Hameed made two zero four zero runs और रमीज़ ने टू थाउजेंड फोर्टी रन्स बनाए हैं, ठीक है। How many more runs did Hameed make than Rameez, ठीक है। अब आपने बताना है how many more, how many more is the clue word for subtraction, ठीक है। आपने बताना है कि हमीद ने कितने ज़्यादा रन्स रमीज़ से ज़्यादा बनाए हैं, ठीक है। तो आपको कैसे पता चलेगा, आप यहाँ पे सब्ट्रैक्शन करेंगे, ठीक है। और सब्ट्रैक्शन हमेशा आप क्या करते हैं, कैसे सब्ट्रैक्शन करते हैं, हमेशा बड़ी वैल्यू में से आप छोटी वैल्यू को माइनस करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक और हिंट दे रही हूँ। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, factory manufactures two thousand five hundred seventy cars a year, एक के एक फैक्ट्री एक साल के अंदर 2570 गाड़ियाँ तैयार करती है। It sells 1976 cars और उसमें से उसने 1976 कार को क्या कर दिया, बेच दिया। अब आपने क्या बताना है, how many cars are yet to be sold, कितनी और मजीद गाड़ियाँ हैं जो कि उन्होंने अभी सोल्ड करनी है, बेचनी है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे भी आपने क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करनी है। आपको how many से अंदाज़ा हो रहा है कि आपको यहाँ पे क्या करना है, सब्ट्रैक्शन करना है, ठीक है। उसके बाद क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, अब बेकरी हैड थर्टी फाइव हंड्रेड buns, एक बेकरी के में थर्टी फाइव हंड्रेड बंस थे, ठीक है, जिसमें से वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड जिसमें से one thousand seven hundred and sixty two were sold, one thousand seven hundred and sixty two को बेच दिया गया है, ठीक है। How many buns were left, अब आपने बताना है कि कितने बंस पीछे बकाया बकाया हैं, ठीक है। जिस स्टूडेंट्स आपने ये क्वेश्चन रफ रजिस्टर पे प्रैक्टिस करने हैं और आपको जो हमने last time real life problems related with addition की थी, अगर आपको वो समझ आ गए थे तो ये भी आपको फ़ौरन समझ आ जाएंगे। I hope कि आपने आज के लेक्चर को अच्छे से समझा होगा और आप इनकी अच्छे से प्रैक्टिस भी करेंगे।
ओके स्टूडेंट्स, अब दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।